Hello everyone, जब हम लास्ट लेक्चर में first order के बारे में और zero order के बारे में कंप्लीट डिस्कशन कर चुके हैं, जहां पे हमने उसके न्यूमेरिकल पोर्शन को देखा वो कंप्लीट देखा, जहां पे हमने उसके इंटीग्रेटेड फर्स्ट rate law और उसके बाद में zero order के लिए दोनों के लिए integrated rate law देखा वो कंप्लीट देखा। आज हम जो डिस्कस करेंगे वो हम second order of reaction के बारे में डिस्कस करेंगे। Second order reaction, देखो second order है, इसका मतलब क्या है, हमारे पास में रेट एक्सप्रेशन, हम सेकंड के लिए क्या लिख सकते हैं, देखो रेट ऐसा लिख सकते हैं, rate is equals to K into A की पावर टू, एक टर्म तो ये भी लिख सकते हैं भाई second order है, ये भी मेंशन हो सकता है। दूसरी टर्म अगर यदि हम देखें तो मेरे पास में rate is equals to K into A into B, ऐसा भी लिख सकते हैं। मेरे पास दोनों जगह पे ये second order है, दोनों rate law देखें तो दोनों जगह पे हमारे पास में कितना है, यहां भी टू है, यहां भी one plus one that is equals to two, दोनों जगह पे सिमिलर है, दोनों जगह पे मेरे पास में second order है। फिर इन दोनों में डिफरेंस क्या है, इन दोनों में डिफरेंस ये है, यहां पे केवल सिंगल रिएक्टेंट यूज हो रहा है, सिंगल रिएक्टेंट। यहां पे कितने रिएक्टेंट यूज हो रहे हैं, केवल एक रिएक्टेंट यूज हो रहा है। अगर यदि हम इसके अपोजिट दूसरा हम कंपोनेंट देखते हैं तो इसमें हमारे पास में क्या हो रहा है, डिफरेंट रिएक्टेंट यूज हो रहे हैं, डिफरेंट रिएक्टेंट यूज हो रहे हैं। हम जो पढ़ने वाले हैं, हमारे जो सिलेबस में है जिसे हमें डिस्कस करना है, वो हमें डिस्कस करना है सिंगल रिएक्टेंट के लिए, केवल एक रिएक्टेंट कंपोनेंट होगा, उसके लिए हमें सेकेंड rate law expression को ड्राइव करना है। आज हम जो डिस्कस करेंगे वो हम यही चीज़ डिस्कस करेंगे, सेकेंड rate law expression पहली चीज़, इससे रिलेट होने वाला हाफ लाइफ के साथ में रिलेशन, हाफ लाइफ रिलेशन, ठीक है, किस तरीके से हाफ लाइफ एक दूसरे के साथ में रिलेट करते हैं। हम जाने, जहां हमने देखा zero order के लिए, जहां हमने देखा first order के लिए, जहां हमने देखा second order के लिए, जब हम हाफ लाइफ कैलकुलेट करेंगे तीनों को रिलेट करेंगे और वहां से ऑर्डर कैलकुलेट करना सीखेंगे। क्लियर है? तो हम पहले हम ड्राइव कर लेते हैं इसका एक फॉर्मूला छोटा सा कि हम second order के लिए किस तरीके का रिलेशन देखते हैं। ध्यान से समझना है, बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक है। देखो अगर सपोज करो मेरे पास में कोई भी एक रिएक्शन है A that is equals to P, मेरे पास कोई भी एक रिएक्शन है जिसमें सिंगल रिएक्टेंट यूज हो रहा है और वो P product दे रहा है। रेट हम जो एक्सप्रेशन करते हैं, rate law मेंशन करते हैं, वो क्या लिखते हैं, एक्सपेरिमेंटल डाटा देते हैं, एक्सपेरिमेंट से मेंशन करते हैं, तो that is a की पावर टू।
Second order के लिए तो हम ऐसे लिख सकते हैं। अब देखो बहुत सारे बच्चों को ये डाउट होगा कि हमारे पास यहाँ पे सिर्फ ए ही रिएक्टेंट यूज किए है, यहाँ पे हमने टू क्यों नहीं लिखा। देखो बात वही है, बात वही है। अगर यदि आप टू ए लिखोगे तो भी आपका एक्सप्रेशन वही निकल के आएगा, क्योंकि हम सिंपल तरीके से करने की कोशिश कर रहे हैं तो वो भी वही आएगा। क्योंकि हम जब इसका एक्सप्रेशन लिखेंगे, आप ऐसा कैलकुलेट कर सकते हो, टू ए से प्रोडक्ट देगो, देगा तो आप यहाँ से सीधा एक फॉर्मूला जब रेट लिखोगे तो रेट ऑफ डिप्रेशन क्या होता है, that is minus of D A divided by D T, ऐसा ही होता है। जब आप टू ए लिखोगे तो यहाँ पे वन अपॉइंट टू करना पड़ेगा, उस चीज़ को ध्यान देना है। और बाद में चल के जब हम रिएक्टेंट कंसंट्रेशन है वो चेंज होगी तो वो हाफ होगा, तो उसको साथ में कैंसिल आउट कर देते हैं, वो चीज़ें अपने आप नेग्लेक्ट हो जाती है। तो उस चीज़ को घबराने की ज़रूरत नहीं है कि हम यहाँ पे केवल एक ही रिएक्टेंट यूज कर रहे हैं और लिख रहे हैं तो हम ये ए की पावर टू लिख रहे हैं ना, तो ये दोनों चीज़ें सेम रहेंगी, घबराना नहीं है, बात वही है। आप ए टू पी देख रहे हो तो भी वही आएगा, और जब आप टू ए टू पी जाओगे तो उसके बाद जब आप इसको सोल्व करके जाओगे तो भी आंसर वही आएगा। क्लियर है? D A by D T is equals to that is K A की पावर टू। ठीक है, अब क्योंकि मेरे पास में डिफरेंशिएशन टर्म्स हैं और यहाँ पे कंसंट्रेशन डिवाइडेड बाय टाइम है, इधर कंसंट्रेशन टर्म है, दोनों को एक तरफ अलग-अलग इक्वेट करते हैं। इक्वेट कैसे करते हैं, इंटीग्रेशन लगाएँगे, लेकिन इस टर्म को इधर, इस टर्म को इधर लेके आएँगे। तो हमने क्या लिखा, minus of D A divided by A का square is equals to K D T. ये बना, दोनों तरफ हमने इंटीग्रेशन लिया, इंटीग्रेशन लिया। कंसंट्रेशन, यहाँ पे कंसंट्रेशन कितनी है, दैट इज मैक्सिमम, मैक्सिमम कितनी, और वो हम ये कह सकते हैं वो मैक्सिमम है ए नोट, तो हम यहाँ पे कह रहे हैं ए नोट। उस टाइम में टाइम जीरो है, जब मैक्सिमम से कुछ कंसंट्रेशन डिक्रीज हुई है तो वो डिक्रीज हुई है ए टी, तो उस टाइम में टाइम कितना है, दैट इज टी, यही आया। अब ध्यान से समझना है, क्योंकि अगर यदि मान लो x की पावर, या हम ये कह सकते हैं x की पावर n है, माइनस एन है डी एन, इसका हमें इंटीग्रेशन करना है, तो क्या करेंगे, x की पावर n, x की पावर माइनस एन, इसमें एक ऐड करना है upon minus n plus one, जिस जो ऐड किया है उससे डिवाइड भी करना है। सेम काम हमें यहाँ करना है। यहाँ पे इस टर्म को हम कैसे लिख सकते हैं, that is minus A naught to A T, A की पावर टू, इसको हम क्या लिख सकते हैं, ए की पावर माइनस टू, ये concentration term D A is equals to K D T, that is zero to T, ये लिख सकते हैं। सिंपल सा है, कुछ नहीं कर रहे हैं, कोई डिफरेंट काम नहीं कर रहे हैं, वही जो सिमिलर पीछे पीछे वाली वीडियोस में हमने किए है वही काम कर रहे हैं। ठीक है, अब मेरे पास यहाँ पे बना क्या है, ए की पावर माइनस टू, तो हम यहाँ पे ऐड करते हैं, इसमें टर्म ऐड करते हैं, क्या चीज़, ए की power minus two plus one divided by minus two plus one, ये बना। और क्योंकि इसकी लिमिट्स हैं तो वो लिमिट्स क्या है, that is A naught to A T, ये है, और बाहर नेगेटिव साइन है। ध्यान देना है, बाहर नेगेटिव साइन, ए की power minus two plus one, minus two plus one, ये क्या है, is equals to K T, ये है। इसको हम इक्वेट करते हैं, क्या आएगा, ए की पावर माइनस वन, ए की power minus one divided by minus one, तो नेगेटिव साइन बाहर, और यहाँ पे मेरे पास में A T to A naught और नेगेटिव साइन बाहर है, is equals to K T, is equals to K T. ध्यान से समझना है, कोई डिफरेंट काम नहीं कर रहे हम, सिंपल उसके मैथमेटिकल पोर्शन को सॉल्व कर रहे हैं। क्लियर? अब इसी को हम आगे सॉल्व करते हैं। आगे हमारे पास क्या रिलेशन निकल के आएगा, आगे हमारे पास में यहाँ से negative sign negative sign cancel होंगे, कैंसिल हो गए तो हमारे पास में ये बना वन अपॉन, अब किसी की पावर नेगेटिव है तो इसका मतलब उसको क्या लिख सकते हैं, वन अपॉन ए, और ऊपर ए टी नीचे ए नोट, यही है is equals to K T, क्योंकि हमने यहाँ पे सीधा टाइम की वैल्यू पुट कर दी है, टाइम की यूनिट पुट कर दी है, जो लिमिट है वो पुट कर दी है जीरो टू टी, तो टी आएगा। ठीक है, अब क्या बना यहाँ पे relation, upper limit minus lower limit, upper limit that is equals to one upon A T minus one upon A naught, ये बन गया is equals to K T. ये हमारे पास फॉर्मूला बन के आ गया, जिसको हमने देखा first sorry zero order sorry second order reaction के लिए, second order reaction के लिए जो भी टाइम पीरियड होगा किसी भी कंसंट्रेशन पे, कोई भी कंसंट्रेशन हो सकती है, उस पे जो भी टाइम पीरियड होगा वो हमारे पास में कैलकुलेट हो गया है। अब हम यहाँ पे एक रिलेशन देख लेते हैं, टाइम का अगर देखें तो क्या हो जाएगा, that is one upon K into one upon A T minus one upon A naught, ये हमारे पास में फॉर्मूला बना है। ठीक है, अब देखो बहुत इंपॉर्टेंट चीज डिस्कस करने वाले हैं, और वो क्या, यहाँ से हम हाफ लाइफ कैलकुलेट करेंगे। हाफ लाइफ क्या होगी second order के लिए, हाफ लाइफ क्या होगी, half life for second order reaction क्या होगी, that is T half is equals to one upon K into one upon A T. भाई किसी टाइम पे रिएक्टेंट की कंसंट्रेशन कितनी होगी, that is A naught divided by two, A naught divided by two minus one upon A naught, यही होगा। टू कहाँ जाएगा, ऊपर चला जाएगा, यहाँ पे आ गया हमारे पास में two divided by A naught minus one upon A naught, cancel हो जाएगा तो ये हो जाएगा वन अपॉन ए नोट, और यहाँ पे वन अपॉन के है तो that is के। हाफ लाइफ का रिलेशन मेरा ये आया है। तो अगर यदि मैं इसको कंपेयर करूं first order zero order के साथ में, तो एक रिलेशन निकल के आएगा बहुत इंपॉर्टेंट होगा। जो अगर मैं zero order reaction के लिए देखूं, zero order के लिए Zero order reaction के लिए क्या होगा, वो रिलेशन क्या आया था, that is T half is equals to A naught divided by two K, यही था। अगर यदि हम first order के लिए देखते हैं, first order के लिए हमारे पास क्या आ रहा है, T half is equals to zero point six nine three divided by K और ए नोट की पावर ज़ीरो मेंशन कर सकते हैं हम भाई, क्योंकि इसके साथ में तो इस पर डिपेंडेंट ही नहीं था ना, तो ए की पावर ज़ीरो कर सकते हैं, या हम ये लिखते थे सिंपल से, चलो छोड़ो इसको भूल जाओ कि हमारे पास ये नहीं है, नहीं है, ठीक है। अगर यदि हम second order के लिए लिखें तो second order के लिए हमारे पास क्या होगा, T half is equals to, वो क्या वैल्यू आ रही है, वन अपॉन ए नोट के। ध्यान दीजिए, एक चीज ध्यान दीजिए, सिर्फ और सिर्फ वेरिएशन आ रहा है, और वो किसमें आ रहा है, सिर्फ और सिर्फ रिएक्टेंट की कंसंट्रेशन में आ रहा है। जो initial concentration है उसमें ही चेंजमेंट आ रहा है, तीनों जगह पे उसी में चेंज आ रहा है। यहाँ पे अगर मैं टी हाफ की बात करूं तो वो तो हर जगह पे ही इनवर्सली प्रोपोर्शनल है रेट कांस्टेंट का, जो कि फिक्स है, ये तो फिक्स है, ये तो फिक्स है, यहाँ भी वन बाई के, वन बाई के, वन बाई के। लेकिन मैं दूसरे स्टेप पे चलूँ जहाँ पे टी हाफ की वैल्यू जब मैं zero order के लिए देख रहा हूँ तो वो directly proportional to A naught है, डायरेक्टली प्रोपोर्शनल है। जब मैं half life first order के लिए देखता हूँ, first order के लिए, तो वो इंडिपेंडेंट है, इंडिपेंडेंट है, और इंडिपेंडेंट का मतलब ए नोट की पावर ज़ीरो है। यहाँ पे ए नोट की पावर वन था, यहाँ पे ए नोट की पावर ज़ीरो है। और जब मैं second order के लिए देखता हूँ तो T half is equals to that is one upon A naught है। मतलब मेरे पास क्या हो रहा है, डायरेक्टली प्रोपोर्शनल, इनवर्सली प्रोपोर्शनल है वन बाई ए नोट का। और हम इसको ऐसा लिख सकते हैं, ए की पावर, ए नोट की पावर माइनस वन, ऐसा लिख सकते हैं कि नहीं लिख सकते हैं। हमारे पास में ये चीज़ आ रही है निकल के, देखो ध्यान से, तो हमें एक बहुत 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 इंपॉर्टेंट एक रिलेशन निकाल सकते हैं, और वो क्या, देखो order के साथ में वैल्यू चेंज हो रही है, order के साथ में, कि order जब मेरा जीरो है, zero order है, उस टाइम में value directly proportional, directly proportional है। जब order मेरा फर्स्ट, first order, ध्यान देना first order, उस टाइम में मेरा zero, first order, order first, अगर यदि मैं एन की वैल्यू वन लेता हूं, एन की वैल्यू वन, तो उस टाइम में ऐसी क्या वैल्यू रही होगी कि मेरा इक्वल टू ज़ीरो आएगा, इक्वल टू ज़ीरो बनेगा। इक्वल टू ज़ीरो का मतलब है कि वो इसके ऊपर डिपेंड ही नहीं करेगा। तो मतलब ये है कि यहाँ से अगर एक छोटा सा टर्म मैं इसको इंडिकेट करना चाहूँ, और वो ये कि जब मैं टाइम हाफ की वैल्यू मेंशन करना चाहता हूँ तो वो एक रिलेशन देता है, और that is A note, जो initial concentration है that is N raise to the power minus one. A naught की पावर, ए नोट की पावर जो initial concentration है, जिसको मैं यहाँ पे लिख सकता हूँ हाफ लाइफ, सीधा लिखता हूँ, ध्यान देना है, half life that is inversely proportional है वन अपॉन initial concentration की पावर, initial concentration की पावर क्या बन रहा है, order minus one, order minus one. Put करके देख लो, order माइनस वन, order की वैल्यू क्या है, order की वैल्यू क्या है, जीरो, जीरो वैल्यू है तो वो डायरेक्टली प्रोपोर्शनल। order की वैल्यू वन है तो दैट इज जीरो, order की वैल्यू टू है तो that is one upon A naught. ठीक है, तो हमारे पास एक रिलेशन निकल के आ गया और वो रिलेशन निकल के आया ये वाला, जो हमें बहुत बहुत ज़्यादा हेल्प करेगा। बहुत ज़्यादा हेल्प कैसे करेगा, बहुत ज़्यादा हेल्प कैसे करेगा, क्वेश्चन सॉल्व करने पर पड़ते हैं, और वो किस तरीके से सॉल्व करने होते हैं। अगर मेरे पास में सपोज करो, <coughs> सपोज करते हैं अगर दो initial concentrations दे दी, दो initial concentrations दे दिए किसी भी रिएक्टेंट की, अगर दो initial concentrations दे रखी हैं, मतलब उसको initial concentration के साथ में रिलेट कर रखा है, तो उसमें हाफ लाइफ कैलकुलेट करवा ले, और या फिर हमें दो हाफ लाइफ दे दे, दो initial concentration के साथ में रिलेशन दे दे और पूछ ले order of reaction बताओ, तो हमें इस टाइप के क्वेश्चंस देखने को मिलेंगे। बात क्लियर है, कैसे मिलेंगे ध्यान से समझना है। तो हमारे पास में अगर मैं इस order को कंप्लीटली, कंप्लीटली लिखूं, T half, T half is equals to, is equals to ले लो, या फिर हम इसको ये लिख सकते हैं वन अपॉन ए नोट की whole raise to the power, whole raise to the power, मतलब यहाँ पे हम इसको लिखेंगे that is N minus one, यही है। और अगर यदि मैं इसको दो के साथ में कंपेयर करता हूँ तो टी हाफ फर्स्ट का divided by T half that is second का, क्योंकि मेरे पास में इसका तो मेरे पास में फर्स्ट है और ये भी मेरे पास फर्स्ट है, और T second, T half that is twice is inversely proportional to A naught of की पावर एन माइनस वन, क्योंकि रिएक्शन तो मेरी सेम है, उसी रिएक्शन पे होना है, क्योंकि रेट कांस्टेंट के साथ वेरिएशन हो रहा है ना, रेट कांस्टेंट के साथ वेरिएशन हो रहा है, तो हमारे पास में ये हो गया, ये हो गया। तो रेट कांस्टेंट दोनों बराबर है तो दोनों की इक्वेट करते हैं, इक्वेट करते हैं तो मेरे पास रिलेशन निकल के आता है, और वो निकल के आता है A naught upon A naught, यहाँ पे सेकंड यहाँ पे फर्स्ट की पावर एन माइनस वन, ये रिलेशन निकल के आता है। आपको वैल्यूज पुट करनी है, आंसर निकालना है, कैलकुलेशन करनी है। जैसे एक क्वेश्चन करते हैं, इसके रिले-, रिलेशन में एक क्वेश्चन करते हैं, मान लेते हैं, सपोज करते हैं कि मेरे पास एक रिएक्शन है, उस रिएक्शन की initial concentration ए नोट है, ठीक है, ए नोट है, जहां पे उसका हाफ लाइफ, जो हाफ लाइफ है उसकी हाफ लाइफ कितनी हो जाती है, वो हाफ लाइफ हो जाती है 50 मिनट्स। हाफ लाइफ उसकी 50 मिनट पे होती है, ठीक है। अगर यदि हम इस initial concentration को रिड्यूस कर दें, ए नोट बाय टू कर दें, अगर यदि हम initial concentration को रिड्यूस कर दें, ए नोट बाय टू कर देते हैं, तो उस टाइम में उसका जो हाफ लाइफ है वो मेरे पास 25 मिनट्स हो जाते हैं। ये बन गया, ठीक है। कैलकुलेट कीजिए order of reaction, order of reaction क्या होगा, कैलकुलेट करना है order of reaction. बात क्लियर है, समझ आ गई बात? चलो ठीक है, कैलकुलेट करना स्टार्ट करते हैं। जो हमने फॉर्मूला बोला है, मेरे पास फर्स्ट इक्वेशन ये दे रखी है, सेकंड इक्वेशन ये दे रखी है, पुट करना है, आंसर निकालना है। क्या फॉर्मूला बना था? T half that is one, T half that is two, is equals to, is equals to, is equals to क्या बना है, that is A naught, that is second, second का ए नोट, ध्यान देना है, सेकंड का A naught divided by first का ए नोट की whole raise to the power, क्योंकि रिएक्टेंट सेम है तो मेरे पास में एन माइनस वन, रिएक्शन तो सेम है, उसमें रेट कांस्टेंट सेम होगा तो उसमें order of reaction भी सेम होगा कि power N minus one. Value put करो, that is 50 first condition, that is 25 second condition का टाइम, ये हो गया हाफ लाइफ उसका सेकंड कंडीशन का, is equals to A naught, A naught कितना है, ए नोट मेरा ये रहा ए नोट, दूसरी कंडीशन में ए नोट बाय टू, इसकी पावर एन माइनस वन, यही हो रहा है। अब मेरे पास में यहाँ से वैल्यू देखते हैं, 50 को कैंसिल कर दिया, that is one, that is twice, that is two, तो ये बन गया मेरे पास में 2 की whole raise to the power कुछ भी हो, हमें क्या करना है, इज इक्वल्स टू, इधर से सॉल्व करते हैं इसको, ए नोट से ए नोट कैंसिल, और ये बन गया वन अपॉन टू, और ये वैल्यू क्या आ गई एन माइनस वन, यही आई है। अब वन बाई टू को हम क्या लिख सकते हैं, ऊपर चला जाएगा, टू ऊपर जाएगा तो क्या होगा, माइनस साइन आएगा, तो टू की पावर वन और टू की power negative one into N minus one, तो नेगेटिव वन अंदर जाएगा तो नेगेटिव वन प्लस हो जाएगा, प्लस होगा तो हमारे पास में क्या हो जाएगा, one minus N, one minus N. Base same है, पावर्स क्या हो सकती है, एक दूसरे के इक्वेट हो सकते हैं, one is equal to N minus one.
वन से वन कैंसिल, तो हमारे पास में n is equals to zero, order of reaction क्या हो गया, जीरो, zero order reaction है। इस तरीके से हमें कैलकुलेशन करनी आ सकती है। कैलकुलेट करना पूछ लेगा, जिसको हमें सिंपल तरीके से कैलकुलेट करना आना चाहिए। बात क्लियर है। दो हाफ लाइफ दे देगा initial concentrations के साथ में, और आपसे कैलकुलेट करवा ली जाएगी कि कैलकुलेट कीजिए क्या चीज़, उसमें order of reaction, ये कैलकुलेट करवा ले, या फिर आपको order दे दे भाई first order reaction उसका half life calculate करो, तो कैलकुलेट करवा लो। तो इस तरीके से इससे रिलेटेड क्वेश्चन पूछे जाते हैं। एक क्वेश्चन और जो आपसे टेबुलर फॉर्म में देखे, कुछ नहीं है, सिमिलर है, बात यही है जो हमने अभी अभी की है, बस आपसे थोड़ा सा वेरिएशन कर देगा। और वो वेरिएशन क्या करेगा, आपको कोई भी एक टेबल दे देगी जाएगी। जैसे अभी मैं एक क्वेश्चन देता हूं आपको कि कोई भी है, कोई भी रिएक्शन है, उस रिएक्शन में कंसंट्रेशन है, यहाँ पे टाइम है। जब उसके टाइम जीरो है मतलब उसकी रिएक्शन इनिशियली है, जहां पे वो रिएक्शन कंसंट्रेशन मैक्सिमम है वो 1.6 point six into ten is to power minus two है, ठीक है। जब वो रिएक्शन 300 सेकेंड पे जाती है तो उसकी concentration point eight into ten is to power minus two बचती है। और जब वो 600 पे जाती है तो उस टाइम में उसकी कंसंट्रेशन है 0.4 into ten is to power minus two बचती है, ठीक है। कैलकुलेट कीजिए, calculate order of reaction, order of reaction calculate करने हैं। क्लियर? कैसे कैलकुलेट करेंगे, कैसे कैलकुलेशन करने हैं, order of reaction कैसे निकालते हैं? भाई सिंपल है, हमारे पास जीरो टाइम पे, मतलब जीरो टाइम का मतलब क्या होगा, उसकी मैक्सिमम कंसंट्रेशन, टाइम उसका जीरो और टाइम उसका क्या है 300 हो गया है, तो उस टाइम उसकी कंसंट्रेशन ये है, उसकी कंसंट्रेशन ये है। ए नोट मेरा ये है, ए मेरी ये दे रखी है। ध्यान देना ऐसे क्वेश्चंस को कैसे सॉल्व करना है। आप पहले अज्यूम करोगे क्या चीज़ कि ये may be zero order reaction हो सकती है। ध्यान देना है, मैं रूल बता रहा हूँ, ऐसे क्वेश्चंस को सॉल्व करने का मैं आपको तरीका समझा रहा हूँ किस तरीके से सॉल्व करना है, फिर आपको सॉल्व करना है, खुद सॉल्व करना है, ठीक है। सबसे पहले आप मान के चलोगे ये zero order reaction है, first order reaction हो सकती है, मे बी ये first order भी हो सकती है, मे बी ये जीरो भी हो सकता है, मे बी ये फर्स्ट भी हो सकता है, मे बी ये सेकंड भी हो सकती है, हो सकती है। आप स्टार्टिंग से स्टार्ट करो zero order से, zero order से स्टार्ट करोगे तो यहाँ पे टाइम का फॉर्मूला क्या होता है, that is one upon K into A naught minus A, यही होता है, ये होता है। इसमें पुट करो, पहले हमारे पास में ए नोट की वैल्यू ये दे रखी है, ए टी की वैल्यू कंसंट्रेशन बाई टाइम 300 हो गया तो टाइम 300 रेट कांस्टेंट निकालोगे, यहाँ से के निकालोगे, फिर दूसरा डाटा पुट करोगे, यहाँ से के वन, यहाँ से के टू, तो वन अपॉन टी, टाइम मेरा कितना हो गया, पहले मेरा 300 था, अब मेरा 600 हो गया है, उस टाइम में मेरा ए नोट माइनस ए, यहाँ से रेट कांस्टेंट निकालोगे।
ठीक है, उसी सिमिलर तरीके से first order reaction दी होगी। आप मान सकते हो <coughs> सपोज कर रहे हैं first order reaction, तो इसके लिए rate constant that is K one क्या आएगा, वो आएगा हमारे पास में 2.303 log of A naught upon A upon T, ये आएगा। दूसरा हमारे पास में ये फर्स्ट कंसंट्रेशन के टू, यहाँ से हमारे पास 2.303 upon T log of A naught upon A two, ये होगा। अब ऐसे ही यहाँ पे ऐसे कैलकुलेट करोगे। अब आपको एक चीज़ देखनी है, और वो चीज़ क्या, जिस जगह पे भी rate constant K one is equals to K two, अगर और डाटा आगे दिया होता तो हमारे पास में is equals to K three. अगर यदि कोई भी ऐसा स्टेप जिसमें भी रेट कांस्टेंट बराबर आ रहे हैं, जिसमें भी बराबर आ रहे हैं, अगर वो zero order में रेट कांस्टेंट बराबर आ रहे हैं, क्योंकि हमने एक चीज़ पढ़ी है, रेट कांस्टेंट किसी भी रिएक्शन के लिए फिक्स होते हैं, वो कांस्टेंट होता है जब तक, जब तक उसमें टेम्परेचर वेरिएशन नहीं होगा। ठीक है, तो जब तक मेरा टेम्परेचर वेरिएशन नहीं होगा तब तक उसका रेट कांस्टेंट फिक्स होगा। यहाँ पे अगर रेट कांस्टेंट बराबर आता है तो हम कह देंगे ये zero order reaction है। अगर यदि ये रेट कांस्टेंट बराबर आते हैं तो हम कह देंगे first order है। अगर ये भी दोनों किसी के भी बराबर नहीं आते हैं तो हम सेकंड के लिए निकालेंगे। अगर इसके के वन और के टू बराबर आते हैं तो हम कह देंगे second order reaction है। क्लियर है? तो इस तरीके से आपको कैलकुलेशन करनी है, खुद कैलकुलेट करके देखने हैं, इस न्यूमेरिकल को सॉल्व करके देखने हैं। ठीक है, और फाइंड करना है कि first order है, zero order है या second order है, किस टाइप की रिएक्शन है, इसको मेंशन करना है। क्लियर हो गई बात? एकदम क्लियर है। Zero order, first order, second order, तीनों के बारे में कंप्लीटली डिस्कस कर दिए है। किस तरीके से हम order of reaction calculate करते हैं और किस तरीके से हाफ लाइफ से रिलेट करके हमसे क्वेश्चंस पूछे जाते हैं, कंप्लीटली डिस्कस्ड, कोई डाउट नहीं बचा होगा। क्लियर है? चलो, तो ये था हमारा आज का लेक्चर जिसमें हमने डिस्कस किया chemical kinetics का second order of reaction. Clear? I hope आप लोगों को लेक्चर पसंद आया होगा। सबसे ज़्यादा ज़रूरी कि अगर आपको लेक्चर्स पसंद आ रहे हैं तो प्लीज़ वीडियोस को शेयर कीजिए और आपके जितने भी फ्रेंड्स हैं उन सभी के पास में शेयर कीजिए, जिन, ताकि जिनको ज़रूरत है ये वीडियोस उन तक पहुंच सके। ठीक है, उम्मीद करते हैं आप इन वीडियोस को पसंद कर रहे हो और आपको समझ भी आ रहा है। तो प्लीज़ अगर यदि आपको पसंद आ, आ रही है और समझ आ रहा है तो इसे ज़्यादा से ज़्यादा शेयर भी करें, और अगर channel को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो channel को सब्सक्राइब भी ज़रूर करें। Thank you very much and have a nice day.